तो सर, जैसे महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस, ये दो नाम हैं जिनके अपने अपने तरीके से आंदोलन के तरीके रहे। दोनों का योगदान आज़ादी के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहे, दोनों ने बहुत सारे संघर्ष किए। तो इन दोनों के जो योगदान को है आप किस रूप में देखते हैं और क्या समझते हैं कि सुभाष चंद्र बोस का क्या योगदान रहा, महात्मा गांधी का क्या योगदान रहा?
नहीं, ये बड़ा अच्छा प्रश्न आपने किया। तो ये ऐसा है कि जब हम राष्ट्र की स्वतंत्रता की बात करते हैं तो निश्चित रूप से अनेक लोगों का उसमें योगदान रहा है और कई तो ऐसे अनाम शहीद हैं जिनको हम जान भी नहीं रहे हैं। तो जहाँ तक महात्मा गांधी और नेताजी सुभाष चंद्र बोस की बात है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा जा कहते हैं हम, और निश्चित रूप से राष्ट्रीय आंदोलन को एक दिशा देने में उनकी बहुत बड़ी भूमिका रही है। उन्होंने तीन आंदोलन चलाए, सभी लोग जानते हैं। महिलाओं को पहली बार आंदोलन में लाए, वो भी अपनी जगह पर उनकी बात है। तो एक बड़ा व्यापक प्रभाव उनका रहा और 1920 से लेकर के सैंतालीस तक का जो पीरियड है उसमें हम उनको कहीं न कहीं पाते हैं। ये भले ही कभी उनका भूमिका कम रही, कभी अधिक रही, परंतु वो हमको हम हर जगह पर दिखाई देते हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो बात है कि वो निश्चित रूप से उन्होंने आईसीएस की परीक्षा पास की थी और वो आईसीएस की परीक्षा से को पास करने के बाद उन्होंने पद त्याग किया था। तो निश्चित रूप से उनकी योग्यता विद्वत्ता में कहीं पर कोई कमी हमको नहीं है। कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं दो बार, तो निश्चित रूप से कांग्रेस पे युवाओं पर उनका बड़ा प्रभाव प्रभाव था और उनकी सोच में ये बात जरूर थी कि थोड़ा सा वो ये चाहते थे कि केवल नरमी ही न बरती जाए, जहाँ पर अगर आवश्यकता होती है तो कोई कड़े कदम उठाने हैं वो भी हमको उसमें करना चाहिए। स्वदेशी के वो बहुत ज़बरदस्त पक्षधर थे, हिंदी के बहुत ज़बरदस्त पक्षधर वो रहे हैं, तो ये उनका योगदान बहुत ज़बरदस्त है। और फिर अगर हम आगे के बाद में आए कि जब द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ और उनको ये प्रतीत हुआ कि भाई अंग्रेज़ों को हम अकेले नहीं हटा सकते हैं, तो हमको किसी विदेशी शक्तियों की सहायता लेनी पड़ेगी। तो जो विदेशी शक्तियां अंग्रेज़ों के विरुद्ध थी द्वितीय विश्व युद्ध में, जर्मनी, जापान, तो वहाँ पर छिप करके भाग करके गए हैं और नज़रबंदी से भाग करके गए हैं वो, और वहाँ पर जा कर के उन्होंने आज़ाद हिंद फौज जो कि पहले रास बिहारी बोस ने गठित कर रखी थी उसका नेतृत्व उन्होंने लिया है और वहाँ पर उन्होंने बहुत ही सक्रियता से कार्य किया है। और एक तरीके से अब ये कहेंगे कि पहली बार महात्मा गांधी को महात्मा जो कहा है, तो जहाँ तक हम लोगों की जानकारी है तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने ही सन चौवालीस में उनको कहा कि, कि भाई आप, और ये कहा कि अब आप देश का नेतृत्व करिए, अब मतलब हम सब चाहते हैं कि आपकी उसमें आकर के हम लोग कार्य करें। तो और उसके पश्चात जो है दो दो तीन चीज बातें और महत्वपूर्ण हैं। जय हिंद का जो नारा है वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस का दिया।
और जिन भारतीय द्वीपों पर उनका अधिकार अधिकार होकर के जापान ने उनको सौंपे थे, उनका नाम उन्होंने शहीद और स्वराज रखा था, अंडमान निकोबार। तो इस तरीके से पूरे युवाओं पर बहुत ज़बरदस्त प्रभाव रहा, आज़ाद हिंद फौज पर उनका प्रभाव रहा। अच्छा, उनके नारे को आज तम हम याद करते हैं कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, या दिल्ली चलो का नारा उन्होंने दिया था। तो जो युवाओं में एक जोश भरने की बात थी, जो मैंने आपसे पहले कहा ना कि उनका विचार ये था कि भाई थोड़ा सा आपको आगे बढ़ना चाहिए जहाँ आवश्यकता हो, तो निश्चित रूप से प्रेरणा के रूप में उनके उनके योगदान को हम भुला नहीं सकते हैं। और आज भी उनकी जयंती को हम इसी प्रकार से मनाते हैं कि युवाओं के लिए उनके योगदान को हम महत्वपूर्ण। तो दोनों का अपनी अपनी जगह पर वो योगदान है और उसमें कोई हम तुलना हमको मेरी दृष्टि में उसको नहीं की जा सकती है, क्योंकि अपने अपनी स्तंभ दोनों स्तंभ हैं, दोनों हमारे स्वतंत्रता आंदोलन के स्तंभ हैं और उनका अपना विचार कार्यक्षेत्र लग रहा है, ये बात दूसरी है।